तो वेलकम तो दे इंडियन एडवांस ट्रडिस आज की जो इस वीडिये में आप सब इस्टूडेंस को बताना चाहूंगा कि पॉंडिचरी आई टी आई में आप एडमिशन कैसे लेंगे आप इलिजिबल कैसे होंगे अडमिशन लेने के लिए तो उनकी जो प्रोसेस होंगे यहां पर जैसे कि अप्लिकेशन फॉम को रिलीज किया जाता है पर कहां पर किया जाएगा किस तरह से किया जाएगा फिर क्या क्या करनी होंगे आपको अप्लिकेशन फॉर्म फील करने से पहले उतसे भी मौस्ट इंपॉर्टेंस वह चीज हैं क तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वालो step by step कि पॉंडिचरी में आइटियाई पॉंडिचरी आइटियाई में आप एड्मिशन कैसे ले सकते हैं तो simple है काफी easy way है कि आपको सबसे पहले तो इनिजबिटी जाननी है आपकी minute list बगरा कैसे कहाँ पर किस तरह से क्या करना होता है सब चीज यहाँ पर बताने वालों आपको चेक करके तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे और टाइप करने के बाद सर्च करेंगे आई एस पर क्या है यह एक्स्क्रूसी अपसाइड है जहाँ पर आपको पॉंडिचरी आई टाइ के रिलेटेट सारे के सारे information, updates, notifications जो होती है सबसे पहले आपको इसी website के तरह आपको मिलेगा IAS paper ठीक है अब यहाँ पर क्या है आपको बता चल जाएगे कि application form, dates है eligibility है और भी सारी information जो भी होंगे मैं आपको वो बताऊँगा सब कुछ बट आगे बनने से पहले आपको यह बताना चाहूँगा कि यहाँ पर यह information फिल कर दीजए यह application form फिल कर दीजए जिसमें आपको चोटा सा information फिल करनी होती है आपका नाम क्या है, आपका email id क्या है, आपका contact number क्या है आप कौन से state से belong करते हैं, कौन से city है, कौन से course में आपको interest है आपकी highest qualification कितनी है अब तक कि वो सभी details field करने के बाद आपको get free counseling पे click करने होगे जिससे क्या होता है कि आपको best suggestions मिलते हैं, best colleges के related, आपके email id और contact number के through मिलता है इसे field करने के बाद इसे cut कर दीजगा, ठीक है अब यहाँ पर क्या देख पाते है, तो Pondichari ITI admission is managed by the through government industrial training institutes for the women Pondichari के लिए और यह admission offer करता है, candidates के, कि यहाँ पर various various ITI courses में admission ले सके, ठीक है और इसे, there is the common interest examinations of ITI to provide admission to the candidates in ITI courses में भी बहुत सारे यहाँ पर, आपको बताता हूँ क्या क्या सारी शीज़ है तो यहाँ पर आप देख सकते है, courses को जो offer की के, through Pondichari ITI के तुरू यहाँ पर कुछ courses है, कौन से courses है Computer Operator, Programming Assistance का है DTP Operator, यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं, कौन से courses है Mechanical Civil है, और Electric Chain का है, Electronic Mechanical Fitter का है, और Institutes वगेरा सब यहाँ पर बहुत सारे courses है आप देख सकते हैं, Plumber, Plastic वगेरा वगेरा तो यह सबी चीज़े यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अब यहाँ पर बात करता है, Quick Links यहाँ पर जो highlights वगेरा कि यह आपका exam का नाम की, आप जानते हैं, Pondichari ITI है इसका full form तो आपको पता होना चाहिए, Pondichari Industrial Technical Institutes, ठीक है आप चाहें तो not down कर सकते हैं, यह सारी चीज़ यहाँ पर है, अभी यहाँ पर exam level जो है, State level का exam होता है अगर आप इसका exam देते हैं, qualified हो जाते हैं, चमाक्स के साथ, तो यहाँ पर आप State level का exam देपाता है अच्छी बात है, exam type जो यहाँ पर diploma type का exam है, ओके, और conducting body जो इसकी है, Government Industrial Training Institute for Women Pondichari यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका application form online mode से आपको release करते जाएगा, और application form का date आएगा, जो भी date आएगा, वो जून में या फिर कभी भी आ सकता है, बट आपको जाकर करके, जरुवत है कि आपको official website पर जाईए और वहाँ पर चेक किजए, उसका link जो है, यहाँ पर भी आ आपको दे दियागा, आप चाहिए तो यह टाइप करके, अपने browser में type करके, search करके, official website पर जाकर चेक कर सकता है, ठीक है, ओके, तो admission का कुछ date यहाँ पर बतायागा, कि अगर आपको date देखना होगा, कि application form कब release किया जाएगा, last date कभी है, announcement कभी है, कि मेरे list कभी announce की जाएग result कभी आएगा, counseling कभी आएगा, और सारी details जो भी होगे related to, तो उसकी details यहाँ पर आपको दे दे जाती है, कि आपको इस date पर वो चीज़े आने वाली है, वो activity होगी, वो events होगे, तो ऐसा आपको चेक कर नहीं, इस table में यह सारी चीज़े बता दी जाती है, अब बात करते है application alles, application form की, जब application form आपको feel करना होता है, तब जब आप admission लेने वाले होते हैं, तो application for feel करना होता है, official website पर आपको application form, release की जाएगी, और आप application form feel करके admission ले सकते हैं, यहाँ पर कुछ detail देनी होती है, जो आपको खुट से देनी होती है, आपके phone number, mobile number, पर होता है, email id होती है, और भी कुछ relevant information से यहां पर field करनी होती है, ठीक है, scan copy, जो requirement होती है, documents आपके photograph होती है, signatures होती है, thumbprint, left hand के जो भी है, और और भी कुछ details होती है, जो name, address, courses, academic records, address, data birth, gender, category, ठीक है, तो इन सभी के details देनी होती है, ठीक है, अब उस application form में यह सरी details देनी के बाद, आपको last to last time पर application form के payment करने भी होते हैं, payment करने होते हैं, जो अलग-अलग category के अलग-अलग payment के charges बताया रहते हैं, जितना भी charges रहेंगे आपको बता दिया जाता है, आप payment कर सकते हैं, online more से debit card, credit card, and banking दूस करते हैं, और एक बार आप payment कर देते हैं, तो non-refundable है, बता देता हैं आपको, कि आपको पैसा नहीं मिलने वाला है, अगर आप चाहेंगे तो, application form के print out याद से निकाल लीजेगा, future reference के लिए बहुत काम का है हो, अभी बात करते हैं, eligibility की, आप eligible कैसे होंगे, अगर आप यहाँ पर admission लेने वाले हैं, तो application form फिल करेंगे, ठीक है, लेकिन उससे पहले भी आप जानने लेजेगे, कि आपका eligibility है, वो देखना है, बहुत important है, आप eligible कैसे होंगे, यहाँ पर आपको बता दिया गया है, कि candidate should, इंडिया नेशन, बिलॉंग टु दे यूनिवन टेरी टेरी पॉंडी चरी, अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, कि domicile certificate आपका पॉंडी चरी का होना ही चाहिए, आपके पास, वो भी valid होना चाहिए, जो, तो फिर आप eligible हो पाएंगे, जो भी ओल लड का यहाँ पर 10th class आपने complete किया, उसके बाद 12th class किया है, 12th class आपने complete किया है, ओके तो यहाँ पर आप eligible है, पॉंडी चरी आटेरी एड में admission ले सकते हैं, आप यहाँ पर, candidate must have studies, जो है आपने 12th class में complete किया है, कौन कौन से subject, compulsory subject है, science, maths, English, यह आपके जो subject है, compulsory subject है, आपको इस subject में qualified हो नहीं है, और diploma certificates, engineering are also eligible, ओके, अब यहाँ पर क्या देख पार है कि merit list, merit list तो आपको official website पर इसकी जानकारी मिल जाएगी, इसकी announcement वगेरा जो भी है, informations, instructions मिल जाती है, और वहाँ पर आपका जाकर कर चेक कर रहा होता है, highest level of the education received by them, they will shortlist in the merit list में, short merit list में, यहाँ पर आपको क्या है, आपका based होता है, आपके marks पर, marks अपने अच्छा secure किया है, तो आप यहाँ पर merit list में select हो पाएंगा, ठीक है, ओके, so यहाँ पर ITI counsellings होती है, counsellings में क्या होता है, merit list में आपका select हो गया, selections हो गए है, तो आप यहाँ पर counseling में आ जाता है, counseling grounds बहुत सारे होता है, जिसमें आपको complete करनी होती है, registration की process complete करनी होती है, documents आपकी original होनी चाहिए, जो documents होँआ पर मांगा जाएगा, verification के लिए, ओके, फिर आपको seat alert किया जाएगा, और आप महाँ पर eligible हो जाएगे, और आप फिर admission लेके apply कर सकेंगे, तो यहाँ पर college alert आपको करेगा, कि आप यहाँ पर हो गया है, आप यहाँ पर admission ले चुके हैं, आप पढ़ाई कर सकते हैं, तो जो भी हमें आपर सारी details आपको दिये, सभी step by step इस वीडियो में, इसके related, पॉन्डिचर याइट आइके related, तो यहाँ पर आपको, आपको सारी doubts clear हो गया हैं, जो भी doubts होंगे, admission के related, तो आप इस तरह से updated रह सकते हैं, और official website की link चाहिए, तो link मैंने यहाँ पर भी देखा दिये, आपको चाहिए, तो यह वाला link पर क्लिक करके आज सकते हैं, या फिर मैंने description box में आपको link दे दूँगा, इस page की, okay, so check कर सकते हैं, और कुछ भी doubt है, तो comment कर देजएगा, okay, so thank you so much for watching my video, thank you.